गोपाल गंज पुलिस ने आज एक बड़ी कारवाई करते हुए पेट्रॉल पंप सहित आधा दरजन लूट कांडो में शामिल अंतराजी लूट गिरोह के छे सदस्य को गिरफतार कर लिया है। इनके पास से दो देसी कटा, दो पिस्टल एवं आठ जिन्दा कार्टू सहित एक बैक से चरस्वी ब्रामत किया गया है। साथ ही जिस गारे से इन लोगों ने लूट की घटना को अंजाम दिया था, वो कार एवं बाइक भी ब्रामत कर लिया गया है। सबी ने बताया कि अप्राधियों ने सिवान, गोपाल कंच एवं छपड़ा में एक दरजल से अधिक लूट कांडो में अपनी सनलिप सुईकार कर ली है। सबी पर जल से जल चार्शिट दायर कर इन्हें सजा दिलाई जाएगी। के साथ एक टीम बनी थी जिनको इस घटनाओं को विजवेदन तता अप्राधियों की पहचान और उनकी गिरफतारी के जिम्मेदारी सौपी गई थी। ये टीम लगातार मानवी आसूचना पता वैग्यानिक साक्षों के अधार पर इन्होंने जो लोग इसमें शामिल थे उनको चिन्मित किया गया और उनकी ट्रैकिंग की गई। कल पता चला कि ये लोग पुनः एक घटना कारित करने के लिए गुपाल गंच आने वाले हैं और बरहरिया के आसपास इन्हों का जुटान हुआ था शायद जो हम लोग को पता चला था वहां से ये लोग बरोली में कोई घटना करने के लिए निकले थे और एक जगह सत्मरिया जो बरोली थाने में वहां पर घेरा बंदी करके इन लोग की गिरफतारी की गई और इन लोग के पास से दो कटा दो देशी पिस्टर आठ जिंदा कार्टूस छे मोबाइल और इन लोग के पास बैग मिले जिसमें की कुछ चरस भी हम लोग बरामत किये हैं और इन की साथ इन लोग की गिरफतारी से लगभग आठ लूट के कांडों का उद्वेजन हुआ है जिसमें तीन गोपाल गंज, तीन सीवान और दो छप्रा, इन लोगों ने सीवान और छप्रा में भी पेट्रल पंप लूट किया था इसने यूज के प्रस्तुत करता है, सिटी सेंटर दा कम्प्लीट मल्टी ब्रांड में स्वेर शोरूम सुभास चौक दरभंगा, ली एक सक्लूसिव शोरूम सुभास चौक, और दैने कॉमी, तांजीन न्यूजपेपर दरभंगा